नमस्कार, न्यूज़क्लिक के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। मैं श्याम मीरा सिंह। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। किसान आंदोलन के 300 दिन, 27 सितंबर के भारत बंद की तैयारियाँ तेज, महाराष्ट्र में समर्थन के लिए 200 संगठन साथ आए। बॉम्बे हाईकोर्ट ने सेप्टिक टैंक सफाई के दौरान मरे तीन मजदूरों की विधवाओं को मुआवजा देने का आदेश दिया। अमीर देशों के पास जमा 10 करोड़ वैक्सीन की डोज साल के अंत तक हो सकती हैं बर्बाद। सुप्रीम कोर्ट का आदेश, नवंबर की एनडीए परीक्षाओं में महिलाएँ भी होंगी शामिल। देश में कोरोना के 24 घंटों में छब्बीस हज़ार से ज़्यादा नए मामले, तीन सौ तिरासी मरीजों की मौत। सबसे पहले बात करते हैं देश में 300 दिन से जारी किसान आंदोलन की। नरेंद्र मोदी सरकार के तीन कृषि कानूनों के खिलाफ आंदोलन को 300 दिन पूरे हो गए हैं। इस बीच 27 सितंबर को होने वाले संयुक्त किसान मोर्चा के भारत बंद को सफल बनाने के लिए महाराष्ट्र में 200 से अधिक संगठन और भारतीय जनता पार्टी के विरोधी दलों ने हाथ मिलाया है। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के कार्यकारी समिति सदस्य भालचंद्र कागो की अध्यक्षता में 20 सितंबर को एक बैठक हुई। इसमें इस हड़ताल की तैयारी को लेकर यह निर्णय लिया गया। इस हड़ताल में किसानों के साथ साथ मजदूर, शिक्षक, छात्र, आंगनबाड़ी, सफाई कर्मी और युवा भी शामिल होंगे। इस इस बैठक में एक और निर्णय लिया गया कि इन तीन कृषि कानूनों को रस, निरस्त करने की मांग के अलावा प्रदर्शनकारी पेट्रोल डीजल की कीमत कम करने और नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन को वापस लेने का भी आह्वान करेंगे। 26 नवंबर 2020 से दिल्ली की सीमाओं पर जारी किसान आंदोलन अब पूरे देश में फैल चुका है और उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब जैसे राज्यों में आगामी चुनाव के मद्देनज़र किसानों ने अपने आंदोलन को लगातार तेज करने का फैसला लिया है और वे समय के साथ आंदोलन को और अधिक व्यापक और और अधिक तीव्र बना रहे हैं। आगे बात करते हैं महाराष्ट्र की, जहां बॉम्बे हाईकोर्ट ने शुक्रवार को एक अहम फैसला सुनाते हुए कहा कि महाराष्ट्र में हाथ से मैला उठाने की शर्मनाक प्रथा को खत्म करने की जिम्मेदारी राज्य सरकार की है। अदालत तीन महिलाओं की तरफ से दायर एक याचिका पर सुनवाई कर रही थी, जिनके पति हाथ से मैला उठाते थे और दिसंबर 2019 में गोवंडी उपनगर में एक सेप्टिक टैंक की सफाई के दौरान उनकी मौत हो गई। याचिकाकर्ताओं ने कानून के प्रावधानों के मुताबिक सरकार से मुआवजे की मांग की थी। जस्टिस उज्जवल भुइयां और जस्टिस माधव जामदार की खंडपीठ ने शुक्रवार को सुनवाई के दौरान मुंबई के जिलाधिकारी को निर्देश दिया कि मुआवजे के तौर पर प्रत्येक याचिकाकर्ता को 10-10 लाख रुपए की राशि दी जाए। अदालत ने कहा कि महिलाओं को दी जाने वाली राशि सफाई कर्मचारियों की मौत के जिम्मेदार लोगों से वसूल की जाए। अदालत ने यह भी कहा कि इस राशि का भुगतान चार हफ्ते के अंदर हो जाना चाहिए।
अगली खबर COVID-19 वैक्सीन को लेकर है। वैक्सीनेशन के मामले में पूरी दुनिया में फैली गैर बराबरी लगातार जारी है। एक तरफ जहां अमीर देश तीसरी डोज की तैयारी में लगे हुए हैं, वहीं ज़्यादातर गरीब देशों को अभी तक पहली डोज भी नसीब नहीं हुई है। इसी बीच एक हैरान करने वाली रिपोर्ट सामने आई है। अमीर देशों द्वारा इकट्ठी की गई करीब 10 करोड़ कोरोना वैक्सीन इस साल के अंत तक बर्बाद हो जाएंगी। ये बात scientific information and analytics company Airfinity की एक रिसर्च में सामने आई है। रिसर्च में कहा गया कि अमीर देशों द्वारा स्टॉक किए गए 10 करोड़ टीके दिसंबर 2021 तक उपयोग किए बिना ही एक्सपायर हो जाएंगे। एयरफिनिटी ने कहा, इस वर्ष के अंत तक बर्बाद होने वाले 10 करोड़ टीकों में से इकतालीस फीसदी टीके यूरोपियन यूनियन के पास हैं और बत्तीस फीसदी टीके अमेरिका के पास हैं। रॉयटर्स की एक खबर के अनुसार पूर्व ब्रिटिश प्रधानमंत्री गॉर्डन ब्राउन का कहना है कि अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन द्वारा आयोजित किए जा रहे वैक्सीन शिखर सम्मेलन में इस सप्ताह बची हुई वैक्सीन डोज को लेकर एक योजना निकलनी चाहिए, ताकि स्टॉक किए गए 10 करोड़ कोरोना वैक्सीन को उनकी एक्सपायरी डेट से पहले ही गरीब देशों को ट्रांसफ़र किया जा सके। बाइडेन द्वारा आयोजित किए जा रहे वर्चुअल COVID-19 शिखर सम्मेलन का उद्देश्य 2022 के अंत तक महामारी को समाप्त करने के लक्ष्य के साथ दुनिया भर में टीकाकरण को बढ़ावा देना है। और अब बात NDA exam की। सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को महिला उम्मीदवारों को राष्ट्रीय रक्षा अकादमी यानी एनडीए की परीक्षा में बैठने की अनुमति देने को लेकर दिए गए अपने एक अंतरिम आदेश को रद्द करने से इनकार कर दिया है। रक्षा मंत्रालय ने नवंबर में होने वाली एनडीए परीक्षा के जरिए महिलाओं को सेना में शामिल करने से छूट देने की प्रार्थना की थी। मंत्रालय ने कोर्ट में तर्क दिया था कि महिलाओं को शामिल करने की अनुमति देने के लिए कुछ बुनियादी ढांचे और पाठ्यक्रम में बदलाव की आवश्यकता है, इसलिए महिलाओं को एनडीए परीक्षा में शामिल करने से पहले मई 2022 तक का समय दिया जाए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने मंत्रालय की इस मांग को ठुकरा दिया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज यानी 22 सितंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार 24 घंटों में फिर से छब्बीस हज़ार से ज़्यादा नए कोरोना मामले दर्ज किए हैं। इस दौरान कोरोना से तीन सौ तिरासी मरीजों की मौत हो गई। इस प्रकार देश में कोरोना संक्रमण के कुल मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ पैंतीस लाख से अधिक हो गई है। इनमें से अब तक करीब चार लाख पैंतालीस हज़ार मरीजों की मौत हो चुकी है। बात अगर कोरोना वैक्सीन की करें तो स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार बीते 24 घंटे में महज पिचहत्तर लाख पचास हज़ार वैक्सीन लग सकी हैं। महज इसलिए क्योंकि प्रधानमंत्री के जन्मदिन पर दो करोड़ कोरोना वैक्सीन लगाए जाने का एक रिकॉर्ड बनाया गया था, जिसके बाद किए गए प्रचार ने भी अपने पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। बीते 24 घंटे में लगी वैक्सीन को मिलाकर देश में अब तक करीब बयासी करोड़ पैंसठ डोज दी जा चुकी हैं। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। हमारी खबरों को और अधिक विस्तार से जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट न्यूज़ क्लिक पर जा सकते हैं। हमारे social media handles Facebook, Twitter, Instagram page पर विजिट कर सकते हैं और हमारे यूट्यूब को सब्सक्राइब कर सकते हैं। शुक्रिया।